आप लोगों ने IMF के बारे में सुना होगा। इसे आप लोग अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के नाम से भी जानते हैं और इसे इंग्लिश में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड भी कहते हैं। और इसके द्वारा एक रिपोर्ट जारी की जाती है जिसका नाम है world economic outlook report. अभी हाल ही में जारी की गई है। और आप देखते हैं कि हम हमेशा कहते हैं आप लोगों से कि आप लोग चाहे UPSC यानी कि सिविल सर्विस ias की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप लोग स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, या वनडे एग्जाम होते रहते हैं तमाम आपके, इनके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, हर साल आपके एग्जाम में इस तरह के संगठनों से, इस तरह की रिपोर्ट से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज हम लोग IMF के बारे में बात कर लेंगे और world economic outlook जो रिपोर्ट है इसके बारे में भी बात कर लेंगे। सबसे पहले तो आप लोग यही याद रखिएगा, ये क्वेश्चन डायरेक्ट ही पूछ लेता है कि जो world economic outlook report है इसे किसके द्वारा जारी की जाता है? IMF के द्वारा। किसके द्वारा? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा। अगर हम लोग IMF के बारे में बात करें तो आप देखेंगे कि इसका द्वितीय विश्व युद्ध के बाद युद्ध में तबाह हुए देशों के पुनर्निर्माण में सहायता के लिए विश्व Bank के साथ अंतर्राष्ट्रीय कोष की स्थापना की गई थी। और अमेरिका के ब्रेटन वुड्स में आयोजित एक सम्मेलन के दौरान इन दोनों संगठनों की स्थापना पर सहमति बनी थी और इसलिए इन्हें ब्रेटन वुड्स के जुड़वा संतानों यानी कि ब्रेटन वुड्स ट्विंस के रूप में भी जानते हैं। यानी कि ये आप लोग कह सकते हैं कि भाई भाई है या बहने बहने या भाई बहन है, ठीक है। IMF की स्थापना की बात करें तो 1944 में हुई थी। यह उन 190 देशों द्वारा शासित और उनके प्रति जवाबदेह है जो इसके वैश्विक सदस्य हैं। भारत ने 27 दिसंबर 1945 को IMF की सदस्यता ली थी। तो ये डेट आप लोगों को याद रखना है, 27 दिसंबर 1945 में भारत भी IMF का सदस्य बना था। IMF दिसंबर 1945 में औपचारिक रूप से अस्तित्व में आया था और IMF का प्राथमिक उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली की स्थिरता सुनिश्चित करना है और यह विनिमय दरों और अंतर्राष्ट्रीय भुगतान की प्रणाली है जो देशों, उनके नागरिकों को एक दूसरे के साथ लेन देन करने में सक्षम बनाती है। और वर्ष 2012 में एक कोष के जनादेश के अंतर्गत वैश्विक स्थिरता से संबंधित सभी व्यापक आर्थिक और वित्तीय क्षेत्र के मुद्दों को शामिल करने के लिए इसको अद्यतित किया गया था। IMF के द्वारा ये जो रिपोर्ट जारी की जाती है, पहली रिपोर्ट का नाम है वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट और दूसरी का है world economic outlook report. सबसे ज्यादा आप देखेंगे इससे क्वेश्चंस पूछा जाता है।
और world economic outlook report की अगर हम लोग बात करें तो यह IMF के द्वारा किया जाने वाला एक सर्वेक्षण कार्यक्रम है जो आमतौर पर अप्रैल और अक्टूबर के महीनों में वर्ष में दो बार प्रकाशित किया जाता है। यह निकट और मध्यम अवधि के दौरान वैश्विक आर्थिक विकास का विश्लेषण और भविष्यवाणी करता है। डब्ल्यू ई ओ की अद्यतन रिपोर्ट जनवरी और जुलाई में प्रकाशित की जाती है और इसके अलावा दो मुख्य डब्ल्यू ई ओ रिपोर्ट्स आमतौर पर अप्रैल और अक्टूबर में जारी की जाती हैं ताकि लगातार पूर्व अनुमानों, पूर्व अनुमान अपडेट की मांग, बढ़ती मांग को पूरा किया जा सकते। अगर IMF की अगर आप लोग हेडक्वार्टर को देखना चाहें ना, मुख्यालय को देखना चाहें, तो देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे कि एशिया है, एशिया में आप देखेंगे हमारा प्यारा भारत आपको देखने को मिल जाएगा। यहां से जाइए आप लोग अमेरिका, कहां जाइए? ए अमेरिका। अमेरिका में आप देखेंगे वॉशिंगटन डीसी आप लोगों को देखने को मिलेगा। कहां? वॉशिंगटन डीसी, यही इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब इस रिपोर्ट के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। किस रिपोर्ट के बारे में? World economic outlook report के बारे में। तो इसमें आप देखेंगे कि वैश्विक विकास में कमी की बात की गई है। इस रिपोर्ट के प्रमुख ये बिंदु हैं और ये आप देखेंगे कि वैश्विक विकास जो वर्ष 2022 में 3.4% अनुमानित था, अब वर्ष 2023 में ये 2.9 तक गिरावट के बाद वर्ष 2024 में 3.1 तक बढ़ने का अनुमान लगाया जा रहा है। हालांकि IMF प्रभावी रूप से वैश्विक मंदी की संभावना को भी नकारता है और वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद यानी कि प्रति व्यक्ति वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद में नकारात्मक वृद्धि अपेक्षित नहीं है, जो अक्सर वैश्विक मंदी होने पर देखी जाती है। अब आप लोग कहोगे कि जीडीपी क्या है, और इसीलिए आप लोगों से कहता हूं कि आप लोग NCERT की किताबें जरूर पढ़िए अगर आप लोग सिविल सर्विस और स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि इससे आप लोगों का बेस मजबूत होगा। जीडीपी क्या होता है? किसी एक साल में देश में पैदा होने वाली सभी सामानों और सेवाओं की कुल वैल्यू को जीडीपी या फिर सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है। और जीडीपी से किसी देश के घरेलू उत्पादन का व्यापक मापन किया जाता है और देश की आर्थिक स्थिति को समझा जाता है और यह पता किया जाता है कि साल भर में देश ने आर्थिक रूप से कैसा प्रदर्शन किया है। हालांकि यह वर्ष 2024 में गति पकड़ने से पहले 2023 में वैश्विक विकास की उम्मीद करता है। मुद्रास्फीति की में कमी की अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले तो आप लोग यही समझ लीजिए कि मुद्रास्फीति क्या होता है। मतलब मुद्रास्फीति का सीधा सा मतलब महंगाई से निकाला जाता है। इसमें क्या रहता है कि पहले आप देखिए कि जो काम करने के लिए आपको 100 रुपये खर्च करना पड़ रहा था, उसी काम के लिए अब आपको 200 रुपये खर्च करना पड़ रहा है। यानी कि लोग कह देते हैं कि महंगाई हो गई, लेकिन असल में आप देखेंगे कि आपके जो रुपया है ना, जो मुद्रा है ना, इसकी क्रय शक्ति घटी है, क्योंकि काम तो उतना ही है। यानी कि मान लीजिए आप लोग पहले एक किलो शक्कर 100 रुपये में खरीद ले रहे थे, अब उसी के लिए आप लोग देखेंगे कि 200 रुपये खर्च करने पड़ रहे हैं। मतलब किलो में तो एक ही किलो है ना, बस उसका आप देखेंगे मूल्य बढ़ गया है।
तो वर्ष 2022 में मुद्रास्फीति चरम पर थी, जबकि अवस्फीति धीमी होगी और यह वर्ष 2023 और 24 तक रहेगी। हेडलाइन मुद्रास्फीति की बात करें तो लगभग चौरासी परसेंट देशों में वर्ष 2022 की तुलना में वर्ष 2023 में हेडलाइन उपभोक्ता मूल्य सूचकांक मुद्रास्फीति में कमी आने की उम्मीद है। और वैश्विक मुद्रास्फीति की बात करें तो आप देखें वैश्विक मुद्रास्फीति वर्ष 2022 के 8.8% वार्षिक औसत से गिरकर 2023 में 6.6% और आप देखेंगे 2024 में 4.3% रहने की संभावना है, जो महामारी पूर्व लगभग 3.5% के स्तर से ऊपर थी। मूल्य में वृद्धि, तो मूल्य में दो मुख्य कारणों से धीमी हो रही है। मूल्य वृद्धि दो मुख्य कारणों से धीमी हो रही है। पहला तो आप देखें विश्व भर में मौद्रिक शक्ति, उच्च ब्याज दरें वस्तुओं और सेवाओं की समग्र मांग को कम करती है और बदले में मुद्रास्फीति को धीमा कर देती है। दूसरा आप देखेंगे लड़खड़ाती मांग के मद्देनजर विभिन्न वस्तुओं, ईंधन और गैर ईंधन दोनों की कीमतें अपने हालिया उच्च उच्च स्तर से नीचे आ गई हैं। और वर्ष 2023 में उन्नत अर्थव्यवस्थाओं में मुद्रास्फीति 4.6% रहने की संभावना है और जबकि उभरती अर्थव्यवस्थाओं को 8.1% की मुद्रास्फीति का सामना करना पड़ेगा। और भारत का सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था होगा, यह भी कहा जा रहा है इसके द्वारा। 2023 और 2024 में भारत विश्व की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था होगा। भारत में विकास दर वर्ष 2022 के 6.8% से घटकर वर्ष 2023 में 6.1 हो जाएगी और जो बाहरी चुनौतियों के बावजूद लचीले घरेलू मांग के साथ वर्ष 2024 में 6.8 तक बढ़ेगी। किसने कहा है? IMF के द्वारा कहा गया है। तो इसके बारे में जरूर एक सामान्य जानकारी रखा करिएगा। मुझे लगता है कि अगर इतना आप लोग पढ़ लेते हैं किसी भी संगठन के बारे में, रिपोर्ट के बारे में, तो आप देखेंगे आपके आपके एग्जाम में अगर सवाल आता है तो आसानी से आप लोग उसका जवाब भी बहुत बेहतर तरीके से दे पाएंगे। ठीक है, कोई सवाल हो, आपका सुझाव हो मेरे लिए तो आप लोग भेज सकते हैं नीचे।